दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके मन में अजीबो गरीब प्रस्ण उठते रहते हैं जैसे कि क्या होता अगर पृत्वी उल्टी घुमने लगती क्या होता अगर सूरज गायव हो जाता तो दोस्तो आज हम आपके लिए एक ऐसा ही प्रस्ण का उत्तर लेके आएं प्रस्ण यह है कि क्या होगा अगर प्रिथवी पर ऑक्सीजन की मात्रा दुग नहीं हो जाए तो आए आज हम जानी लेते हैं कि क्या होगा अगर ऐसा हो जाता है तो पॉइंट नमबर वन अगर प्रिथवी पर ऑक्सीजन बढ़ जाए तो दुनिया के वायू मंडल में हवा का दबाव बढ़ जाएगा और वातावरण घना हो जाएगा जिसके चलते विमानों ग्लाइडरों और पैरासूट को उची उडान भरने के लिए लंबे समय तक उड़ते रहने में मदद मिलेगी पॉइंट नमबर टू वातावरण में घनत होने के कारण अंत्रिक्ष में भेजे जाने वाले रॉकेट में कहीं ज्यादा इंधन का प्रियोग करना पड़ेगा रॉकेट को घसर से बचाने के लिए अधिक सुरच्छा अपनाई जाएगा पॉइंट नमबर थ्री ऑक्सीजन के जोलनसील होने के कारण आग लगने की घटना भी बढ़ जाएगी जड़ा सोचिए कि आप सिगरेट जलाने जा रहे हैं और जैसे ही आप सिगरेट जलाने के लिए लाइटर जलाएंगे तो उसमें धीमी आग के जगा एक आग का गोला निकलेगा पॉइंट नमबर फोर ऑक्सीजन दुगनी होने के कारण इसका सबसे बड़ा नुकसान पेड़ों को होगा क्योंकि प्रकास संसलेसर जैसी कुछ प्रक्रिया कारवन डाई आकसाइड पर निर्भर होने के कारण धीमी हो जाएंगी पॉइंट नमबर फाइफ कु जैसे डाइनासोर और मेमत की जनसंख्या भी अधिक थी इसलिए अगर ऑक्सीजन को दूगना किया जाए तो जानरों के आकार में भी बृद्धी होगी पॉइंट नमबर सिट अगर ऑक्सीजन दूगनी होती है तो हम अधिक ततर्क होंगे और एक आगरता का इस्तर भी ऑक्सीजन के बढ़ने के कारण हमारे सारीरिक अंग तेजी से काम करने लगेंगे जिसकी वज़र से सरीर के अंग नश्ट भी होने लगेंगे और मानोजाती फिर से विलुप्ध होने के कागार पर आ जाएगी पॉइंट नमबर सेवन बिमारी से लड़ने के लिए हमारे सा तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और आपके मन में अगर ऐसे ही कुछ सवाल हो तो हमें कमेंट जरूर करें मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए बाइ